नमस्कार बच्चों, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार, इसका प्रश्न नंबर एक आज हम करने जा रहे हैं। निम्न के सार्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। सार्व गुणनखंड को इंग्लिश में हम कहते हैं कॉमन फैक्टर। तो ये बड़ा आसान काम है, आइए हम इसको देखते हैं। सबसे पहला भाग है बीस और अट्ठाईस। सबसे पहले बच्चों हम बीस के और अट्ठाईस के सारे के सारे गुणनखंड देखेंगे, यानी वो सारे नंबर देखेंगे जिनके पहाड़े में बीस आता है और वो सारे नंबर देखेंगे जिनके पहाड़े में अट्ठाईस आता है। देखो कैसे, यहाँ मैंने लिखा बीस, यहाँ लिखा है अट्ठाईस। आपने भी ऐसे लिखना है जैसे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। बीस सबसे पहले एक के पहाड़े में आता है, एक गुना बीस बीस। इसके बाद आता है दो के पहाड़े में, दो दस बीस। तीन के पहाड़े में बीस नहीं आता ना, तीन के पहाड़े में बीस नहीं आता है। उसके बाद चार के पहाड़े में बीस आता है, चार पाँच बीस। पाँच के पहाड़े में आता है, पाँच हमने लिख लिया। छः के पहाड़े में बीस आता है, छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौके चौबीस, नहीं बीस नहीं आता छः के पहाड़े में। ऐसे ही सात के पहाड़े में भी बीस नहीं आता, आठ के पहाड़े में भी बीस नहीं आता, नौ के पहाड़े में भी बीस नहीं आता, दस के पहाड़े में आता है, दस हमने लिख लिया। इसी प्रकार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह या उन्नीस, इनमें से किसी पहाड़े में भी बीस नहीं आता है। बीस के पहाड़े में बीस आता है, ये बीस हमने लिख लिया है यहाँ पर, ठीक है बच्चों। इसका मतलब बीस के गुणनखंड कौन से हो गए? बीस इन सभी पहाड़ों में आता है, तो यही सारे बीस के गुणनखंड हैं। कौन कौन से देखो, एक, दो, चार, पाँच, दस, बीस, ठीक है। इसी प्रकार हम निकालेंगे अट्ठाईस के सारे गुणनखंड। सबसे पहले एक से शुरू करना है बच्चों, जब भी शुरू करना एक से शुरू करना, गिनती एक से शुरू करनी है। एक के पहाड़े में तो हर नंबर आता ही आता है, एक गुना अट्ठाईस अट्ठाईस। उसके बाद दो के पहाड़े में अट्ठाईस, तो यदि आपको पहाड़े अच्छे से याद होंगे तो यह काम आपका बड़ा आसानी से होगा। दो के पहाड़े में अट्ठाईस देखो, दो, दो दहा बीस, दो ग्यारह बाईस, दो बारह चौबीस, दो तेरह छब्बीस, दो चौदह अट्ठाईस, यानी दो गुना चौदह अट्ठाईस होता है। इसके बाद तीन के पहाड़े में देखो अट्ठाईस आता है, तीन एकम तीन दूनी छः तिया नौ चौके बारह पाँच पंद्रह छः के अठारह, तीन सात इक्कीस, तीन आठ चौबीस, तीन नौ सताईस, तीन दस तीस, तो अट्ठाईस नहीं आता तीन के पहाड़े में, तो तीन नहीं लिखना। चार के पहाड़े में देखो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौके सोलह, चार पाँच बीस, चार छः के चौबीस, चार सात अट्ठाईस, तो अट्ठाईस आता है चार के पहाड़े में। कहाँ आता है? चार सात अट्ठाईस। इसी प्रकार से पाँच के पहाड़े में अट्ठाईस नहीं आता, छः के पहाड़े में भी अट्ठाईस नहीं आता, सात के पहाड़े में आता है, सात हमने लिख लिया।
ऐसे ही आप पहाड़े पढ़ते जाइए, आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे, आठ एकम आठ दूनी सोलह तीन चौबीस पंजे चौके बत्तीस, तो आठ के पहाड़े में भी अट्ठाईस नहीं आता, नौ दस ग्यारह के पहाड़े में नहीं आता, बारह तेरह के पहाड़े में नहीं आता, चौदह के पहाड़े में आता है, चौदह हम लिख चुके हैं। इसी प्रकार से पंद्रह सोलह सतारह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, इनमें से किसी पहाड़े में अट्ठाईस नहीं आता, अट्ठाईस के पहाड़े में आता है, अट्ठाईस हमने लिख लिया। तो अब हमने अट्ठाईस के भी सारे गुणनखंड इस प्रकार से लिख लिए हैं। तो अब हम यहाँ पर इनको दोबारा लिखेंगे, अट्ठाईस के गुणनखंड, और यहाँ लिखिए देखिए एक दो चार सात चौदह और अट्ठाईस, ये हमने अट्ठाईस के गुणनखंड लिख लिए। अब हमारा प्रश्न क्या है, निम्न के सार्व गुणनखंड। सार्व यानी कॉमन, सार्व का मतलब है जो इसमें भी हो और इसमें भी हो। ठीक है बच्चों, सार्व का मतलब क्या है कि जो दोनों में हो, सार्व गुणनखंड। तो बच्चों दोनों में देखो क्या क्या है, ये एक ऊपर भी है नीचे भी है, आपने इनको सर्कल करते जाना है, जो ऊपर भी है नीचे भी है उसको लिख दो कॉमा। देखो दो ऊपर भी है नीचे भी है, तो यह भी सार्व गुणनखंड है। इसी प्रकार से चार ऊपर भी है नीचे भी है, तो चार भी सार्व गुणनखंड है। ठीक है, पाँच ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, तो यह सार्व गुणनखंड नहीं होगा। दस ऊपर है नीचे नहीं है, बीस ऊपर है नीचे नहीं है, तो पाँच दस बीस ये सार्व गुणनखंड नहीं है। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर नीचे है सात लेकिन यह ऊपर नहीं है, यहाँ है चौदह ऊपर नहीं है, यहाँ है अट्ठाईस ऊपर नहीं है। हमने तो सार्व लेने हैं, सार्व यानी जो दोनों में होंगे, तो दोनों में सिर्फ ये तीन नंबर है, कौन कौन से, एक दो और चार। इसका मतलब बीस और अट्ठाईस के सार्व गुणनखंड हैं एक दो चार, यानी बीस और अट्ठाईस के कॉमन फैक्टर हैं एक दो चार, यानी ये तीन नंबर ऐसे हैं जिनके पहाड़े में बीस भी आता है और अट्ठाईस भी आता है, इनके अलावा और कोई नंबर ऐसा नहीं है। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको सार्व गुणनखंड निकालना अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्न के बाकी भाग देखने के लिए आप मेरे बाकी वीडियोस को ज़रूर देखिए। धन्यवाद।